Hello friends, welcome to my channel. आज मैं आपके साथ kheer की recipe शेयर कर रही हूँ। खीर तो लगभग सभी लोग बनाते हैं, इसमें कोई नई बात नहीं है, लेकिन फिर भी मैं कुछ ऐसे टिप्स आपके साथ शेयर करूँगी जिससे कि आपकी खीर बहुत गाढ़ी एकदम रबड़ी की तरह बनेगी और बहुत जल्दी भी बनेगी और tasty तो इतनी होगी कि पूछिए मत। तो चलिए recipe स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए मैंने एक मुट्ठी चावल, देख सकते हैं कटोरी में एक तिहाई कटोरी चावल लिया है जिसको मैंने धो लिया है। इतना चावल मैंने सवा लीटर दूध के लिए लिया है। डेढ़ लीटर दूध था, थोड़ा बहुत चाय में खर्च हुआ था, उसके बाद जो बचा था वो लगभग सवा लीटर दूध था। तो अब इन चावलों को मैंने जो है थोड़ा सा दरदरा कूट लिया है। आप चाहे तो एक बार मिक्सी में घुमा लीजिए, बस एक सेकेंड के लिए। हमें इसको एकदम पीस के महीन नहीं करना है, ऐसे थोड़े दानेदार रखना है। मैंने मिक्सी का यूज़ नहीं किया है, मैंने जो हम लोगों के घर में अदरक कूटने वाला होता है उसी का यूज़ करके इसको थोड़ा सा दरदरा सा कूट लिया। जब जब चावल भीगा होता है तो आसानी से टूट जाता है। धोने के बाद आप उसको पाँच दस मिनट के लिए रख देंगे तो अच्छे से फूल जाता है, फिर आसानी से कूटने पर वो टूट जाएगा। साथ ही मैंने गैस पे दूध भी रख दिया था, उसमें भी उबाल आने लगा तो मैंने अब ये चावल उसमें डाल दिए हैं। चावल डालने के बाद हमको इसको स्टार्टिंग में लगातार चलाना है ताकि उसकी लम्स ना बने, वो गुठलियों के रूप में ना हो जाए। अब इस खीर को हमें लो टू मीडियम फ्लेम पर ही पकाना है। धीमी आंच पर ही पकाइएगा, तेज आंच नहीं करना है और बीच बीच में चलाते भी रहिएगा। एक देखिए चावल हमारे थोड़े थोड़े फूलने लगे हैं। जो हमने चावलों को भिगा कर कूट कर डाला है उससे ये होगा कि हमारी खीर बहुत जल्दी गाढ़ी भी होगी और बनेगी भी। तो उस स्टेप को आप लोग ज़रूर फॉलो कीजिएगा। तो खीर जब तक बन रही है आप अपने दूसरे काम भी साथ में कर सकते हैं। मैं भी यहाँ आलू का पराठा बना रही थी तो उसकी मैं तैयारी कर रही थी, बस बीच बीच में आपको चलाते रहना है। तो ये देखिए हमारी खीर एकदम गाढ़ी हो चुकी है। अब हम इसमें डाल देंगे चीनी। अब चीनी आप, आप लोग अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। मैंने यहाँ चार चम्मच चीनी डाली है केवल। अब चीनी डालने के बाद उसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अब हमको ज़्यादा नहीं पकाना है, बस एक मिनट। चीनी आप तभी डालिएगा जब आपकी खीर लगभग बन चुकी हो, पहले से मत डालिएगा। और खीर पकाते समय जो दूध साइड में लग जाता है उसे भी स्क्रेप करके उसी में डाल दीजिएगा। इससे आपकी खीर में रबड़ी जैसा टेक्सचर आ जाएगा। अब खीर हमारी बन गई है तो मैंने थोड़ा सा घी में ड्राई फ्रूट्स को कट करके फ्राई किया और इसमें डाल दिया। जैसे हम लोग दाल में तड़का लगाते हैं वैसे ही हम लोग खीर में ड्राई फ्रूट्स का तड़का लगा देंगे। किशमिश को मैं फ्राई करना भूल गई तो मैंने उसको अलग से ऐसे ही डाल दिया। अब सभी चीज़ों को मिक्स कर देंगे और हमारी खीर बन के है तैयार। लेकिन अभी एक चीज़ बाकी है, अभी हमारी खीर पूरी तरह से कंप्लीट नहीं हुआ। इसका टेस्ट इन्हेंस करने के लिए अब हम कुछ खास डालने वाले हैं। गैस का फ्लेम मैंने ऑफ कर दिया है और अब अपनी खीर के टेस्ट को और भी ज़्यादा बढ़ाने के लिए मैं यहाँ डाल रही हूँ थोड़ा सा इलायची का पाउडर। अब इसको भी पूरी खीर में अच्छे से मिक्स कर देंगे।
तो यहाँ आप देख सकते हैं कि हमारी खीर का टेक्सचर एकदम रबड़ी जैसा आया है, बिल्कुल गाढ़ी गाढ़ी है और टेस्ट में तो ये इतना ज़्यादा tasty थे कि पूछिए मत। आप इसी स्टेज पे गैस को ज़रूर बंद कर दीजिएगा, इससे ज़्यादा गाढ़ा मत कीजिएगा क्योंकि ठंडा होने पर ये अपने आप और ज़्यादा गाढ़ी हो जाएगी। ये देखिए मैं इसको सर्व कर रही हूँ, देखकर आप समझ सकते हैं कि कितनी गाढ़ी हो गई। अगर मेरी खीर की ये recipe आपको अच्छी लगी हो तो इसको लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। सर्व करते समय मैंने ऊपर से इस पर थोड़े से ड्राई फ्रूट्स और डाल दिए हैं। मैंने यहाँ काजू और बादाम का यूज़ किया है। तो जल्दी से जाइए, बनाइए, खाइए और इंजॉय कीजिए ऐसी tasty kheer को। जाने से पहले सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। Thanks for watching.